आज हम देखेंगे कि पॉपअप मेन्यूज़ कैसे बनते हैं। कि फॉर एग्जांपल आप चाहते हैं कि आप किसी बटन के ऊपर क्लिक करें, आप बटन पर क्लिक करें और आपको वहाँ पे ड्रॉप डाउन जो है वो शो हो जाए। यहाँ पे कोई ड्रॉप डाउन लिस्ट हो वो शो हो जाए आपको। वो किस तरह से आप शो कर सकते हैं? उसके लिए सबसे पहले आपने क्या करना है, रिसोर्सेज में एक न्यू डायरेक्टरी ऐड कर लेनी है, ठीक है। जैसे ये आपके रिसोर्सेज है ना, यहाँ पे आपने एक न्यू ऐसे डायरेक्टरी ऐड कर लेनी है। आपने इसका कोई नाम रख देना है, जैसे मैं इसका नाम रख देती हूँ पॉप, ओके कर देना है। कुछ लोगों को तो ये डायरेक्टरी यहीं पे शो होना शुरू हो जाएगी, ठीक है। ये अब पॉप के नाम से ना ऑलरेडी मेथड्स हैं, ठीक है। तो जैसे मैंने यहाँ पे आपको आपके एंड्रॉयड में यहाँ पे ड्रॉएबल लेआउट, मिप मैप और वैल्यूज़ नज़र आ रहा होगा, लेकिन मैंने यहाँ पे मेन्यू की पॉपअप भी, मेन्यू की डायरेक्टरी भी क्रिएट की हुई है। तो कुछ अगर हम डायरेक्टरीज क्रिएट करते हैं तो वो क्रिएट तो हो जाती हैं, ठीक है, और लेकिन हमें यहाँ पे नज़र नहीं आती कि वो कहाँ बनी हुई हैं। अगर हम एक्सप्लोर करेंगे तो हमें ये हमारा रिसोर्सेज का फोल्डर है, ये देखें पॉप की डायरेक्टरी यहाँ तो बनी हुई है, ठीक है, ये डायरेक्टरी, लेकिन वो डायरेक्टरी हमें यहाँ पे नज़र नहीं आ रही, ये देखें यहाँ पे नज़र नहीं आ रही। तो उसके लिए आप यहाँ पे पैकेजेस में चले जाएं, आपको यहाँ आपकी सारी डायरेक्टरीज नज़र आना शुरू हो जाएंगी, ठीक है। वो यहाँ पे नज़र आ रही है पॉपअप की डायरेक्टरी। अगर आपको नहीं नज़र आ रही, आपने जो न्यू डायरेक्टरी बनाई है आप बनाएंगे, अगर मैं दोबारा इसी, मुझे लग रहा है कि वो डायरेक्टरी नहीं बनी क्योंकि यहाँ पे नज़र नहीं आ रही, मैं दोबारा न्यू पे जाके डायरेक्टरी पे जाके दोबारा से उसी नाम से बनाऊंगी तो ये मुझे मैसेज दे रहा है directory with name pop already exist, क्या ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रही है, ठीक है। तो आपको ये नज़र नहीं आ रही तो आप यहाँ पे पैकेजेस पे जाके इस डायरेक्टरी को ये यहाँ पे चेक कर सकते हैं, ये यहाँ पे बनी हुई है ये डायरेक्टरी, इसके अंदर अभी कोई भी फाइल नहीं है। लेआउट है उसके अंदर आपकी फ़ाइल मौजूद है, ठीक है, वैल्यूज़ है उसके अंदर आपकी फ़ाइल्स मौजूद हैं। तो आप इस तरह से अपनी एक डायरेक्टरी बना लेंगे, सबसे पहला स्टेप। दूसरा स्टेप आपका क्या है कि ये जो आपने नई डायरेक्टरी बनाई होगी उसके अंदर आप एक न्यू रिसोर्स फाइल बना लेंगे, ठीक है। ऐसे मेन्यू रिसोर्स फाइल, आप इसका कोई नाम रख लेंगे। जैसे मैंने यहाँ पे नई रिसोर्स फाइल बनाई, उसका नाम रखा मेन्यू अंडरस्कोर रिसोर्स, ठीक है। अब मेन एक्टिविटी पे जाके हमने सिर्फ एक बटन बनाया है, ये एक बटन, ठीक है। इस बटन के थ्रू हम क्या करना चाहते हैं कि जैसे ही हम इस बटन पर क्लिक करें तो ड्रॉप डाउन लिस्ट आ जाए, उस ड्रॉप डाउन लिस्ट के ऊपर हम क्लिक कर सकें, ठीक है। तो हमने ऐसे सबसे पहले डायरेक्टरी बनाई, उस डायरेक्टरी का कोई सा भी नाम रखा। नाम रखने के बाद फिर हमने वो जो डायरेक्टरी हमने बनाई थी उसके अंदर एक रिसोर्स फाइल बनाई, उस रिसोर्स फाइल का कोई सा भी नाम रखा। नाम रखने के बाद हमने वो जो रिसोर्स फाइल है उसके अंदर आइटम्स की लिस्ट क्रिएट करनी है जो कि हम ड्रॉप डाउन में डिस्प्ले करवाना चाहते हैं, ठीक है। तो अब इसके तीन स्टेप हो गए। पहले डायरेक्टरी बनाएं, उस डायरेक्टरी के अंदर रिसोर्स फाइल बनाएं। अब इस रिसोर्स फाइल के अंदर आपने ये क्या बना ली, आइटम्स की एक लिस्ट, ठीक है। आपने जिस नाम से रिसोर्स फाइल बनाई यहाँ पे वही आपको टैग नज़र आ रहा होगा, मेन्यू का टैग नज़र आ रहा है, उसके अंदर आपने ये आइटम्स बना लेने हैं। आप कोई सा भी नया आइटम बनाना चाहते हैं तो आप इसी तरह, मतलब ये खुद से क्रिएट किए हुए हैं। इस आइटम की आपने दो चीज़ें लाजमी रखनी है, एक आईडी और दूसरा इसका टाइटल। टाइटल आपको यहाँ पे नज़र आएगा और आईडी इसको बैक एंड पे जो है ना वो काम करेगी। इसके नया कोई आइटम क्रिएट करना चाहते हैं इसी के अंदर तो आप उसी तरह से क्रिएट करेंगे आइटम। आपने इसकी आईडी रखनी है, ठीक है, आईडी रख लें। ये आईडी का फोल्डर लास्ट में यूज़ करना है, इसको हम आईडी रख देते हैं आइटम नंबर फाइव, ठीक है। और फिर आपने इसका क्या सेट कर देना है, टाइटल। टाइटल आप इसका सेट कर दें। देखिए जैसे ही मैंने इतना बनाया तो मेरे पास ये एक आइटम जो है वो क्रिएट हो गया पॉपअप में एक न्यू, ठीक है। तो ये पहले चार थे, ठीक है, ये क्लोज कर, तो ये आपके पास यहाँ पे अब ये भी आना शुरू हो जाए, ये ठीक है। ये लिस्ट बना ले। अभी ये डिस्प्ले नहीं होगी इसलिए कि ये अलग फाइल में, अभी तो ये अलग फाइल बनी हुई है, ठीक है। और हमारे पास ये हमारी एक्टिविटी मेन है और इसके अंदर सिर्फ एक बटन बना हुआ है। ये अब ये दो अलग अलग एक्सएमएल हैं, एक ये एक्सएमएल है मेन्यू वाली जो हमने न्यू बनाई है और ये हमारी मेन एक्टिविटी पे एक बटन है। अब हम चाहते हैं कि जब हम इस बटन के ऊपर क्लिक करें तो ये जो फाइल है ना सारी, ये वाला जो रिसोर्स है, ये वहाँ पे इस बटन के क्लिक पे डिस्प्ले होना शुरू हो जाए। ये काम हमने पहले भी किया था लास्ट लेक्चर में, थोड़ा सा हमें जब याद है कि जब हमने अलर्ट डिस्प्ले करवाया था तो अलर्ट के अंदर इसी तरह से मैंने यहाँ पे एडिट टेक्स्ट लगा के इसको इन्फ्लेटर की क्लास से इन्फ्लेट किया था अलर्ट बॉक्स के ऊपर, ठीक है। तो अभी भी ऐसा ही काम करना है, लेकिन अब हमने ये अलर्ट के ऊपर नहीं लेके जाना बल्कि किसके ऊपर लेके जाना है, इस बटन के पॉपअप में रखना चाहते हैं। यानी इस बटन के ऊपर क्लिक हो तो ये वहाँ पे हमें एज अ पॉपअप नज़र आए। उसके लिए हमने क्या किया, इस बटन के क्लिक इवेंट पे एक फंक्शन कॉल किया है डिस्प्ले का, ठीक है। ये बटन है, इसके क्लिक इवेंट पे डिस्प्ले। अब ये डिस्प्ले क्या करेगा, ये इस फाइल को इस बटन के पॉपअप में लेके आएगा। कैसे, उसका कोड यहाँ पे लिखा हुआ है डिस्प्ले का। अब डिस्प्ले में देखिए हमने क्या किया, पॉपअप मेन्यू की क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाया है पॉप के नाम से, ठीक है। पॉपअप मेन्यू की क्लास है जावा में पहले से बनी हुई, ठीक है, जो पॉपअप मेन्यूज बन, आपको जनरेट करके देती है। इसका ऑब्जेक्ट बनाया, इसके ऑब्जेक्ट को दो चीज़ें पास करनी है, एक तो कॉन्टेक्स्ट, ठीक है, और दूसरा व्यू, ठीक है, जिसके जिसके क्लिक होने पे पॉपअप जनरेट होना चाहिए। वो ऑब्वियसली यही बटन होगा। जब ये बटन इस फंक्शन को कॉल करेगा, यानी जब ये बटन के ऊपर क्लिक होगा तो ये फंक्शन कॉल करेगा और इस वी के अंदर इस बटन की आईडी चली जाएगी, और वही हमने बटन यहाँ पे पास कर दिया कि पॉपअप जो है वो इस व्यू पे डिस्प्ले होना चाहिए, ठीक
वो पे डाल देता हूँ। बस ठीक है, निकालेगा।
ठीक है। उसके बाद हमने वही, जैसे हमने लास्ट टाइम मेन्यू इन्फ्लेटर की क्लास यूज़ की थी, तो वही हम यूज़ करेंगे। लास्ट टाइम हमने pop dot get menu inflater dot inflate, किसको इन्फ्लेट करना है, यानी किसको या वहाँ से पिक करके यहाँ डिस्प्ले करवाना है पॉपअप के ऊपर, इस फाइल को, इस फाइल का पाथ देना है। ये फाइल कहाँ पड़ी हुई है, ये रिसोर्सेज के फोल्डर में मेन्यू की डायरेक्टरी में मेन्यू अंडरस्कोर रिसोर्स के नाम से फाइल है, तो वही यहाँ पे हमने पाथ दिया है। रिसोर्सेज के फोल्डर में मेन्यू की डायरेक्टरी में मेन्यू अंडरस्कोर रिसोर्स के नाम से है, और पॉपअप डॉट गेट मेन्यू, ये अब मेन्यू जो है वो आ, मतलब यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएंगे, ठीक है। इतना लिखने से क्या होगा, इतना लिखने से ये होगा कि जैसे ही आप बटन के ऊपर क्लिक करेंगे, ये जो फाइल है ये एज अ पॉपअप यहाँ पे इस बटन के नीचे जो है वो डिस्प्ले में आना शुरू हो जाएगी, ठीक। फिर हमने क्या करना, अगर हम चाहते हैं कि हम इनके ऊपर क्लिक इवेंट जो है वो लगा सकें, कि हम इस ये आइटम पे क्लिक करें तो कोई काम हो, इस आइटम पे क्लिक करें तो कोई काम हो, इस आइटम पे क्लिक करें। अब ये आइटम्स यहाँ पे इनके ऊपर क्लिक इवेंट नहीं लगा सकते, हमने क्या लगाया, इनके ऊपर लगा लिया लिसनर। लिसनर कैसे लगाया, पॉप डॉट, जैसे ही हम पॉप डॉट लिखेंगे तो हमारे पास लिसनर आ जाएंगे। जैसे हमने लिसनर पढ़े थे ना प्रीवियस लेक्चर में कि हमारे पास मेन्यू आइटम क्लिक लिसनर भी होता है, ये मेन्यू आइटम क्लिक लिसनर। जब हम पॉपअप मेन्यू के किसी भी आइटम पे क्लिक करेंगे तो ये इवेंट कॉल हो जाएगा, ठीक है। तो पॉपअप के किसी भी आइटम के ऊपर आप क्लिक करें, आइटम हमारे पास कितने हैं, फाइव, तो हम किसी भी आइटम पे क्लिक करेंगे तो ये लिसनर जो है वो कॉल हो जाएगा। ये है उस लिसनर की रजिस्ट्रेशन, पॉपअप मेन्यू क्लास के साथ उसकी रजिस्ट्रेशन, यानी जिस क्लास के साथ आप लिसनर कॉल कर रहे होते हैं उसी क्लास के साथ उसकी रजिस्ट्रेशन भी ज़रूरी होती है। और ये क्या है, ये है लिसनर हैंडलर, इसको हैंडलर बोलते हैं। ये वो कोड है कि जैसे ही पॉपअप के किसी भी मेन्यू आइटम पे क्लिक होगा, क्लिक होने के फ़ौरन बाद ये फंक्शन जो है वो एग्जीक्यूट होगा। अब ये फंक्शन क्या करता है यहाँ पे, ये आपको वो आइटम भी देता है जिसके ऊपर क्लिक हुआ है, ठीक है। उस आइटम की एक्चुअल में आईडी आ रही होती है जिस जिसके ऊपर क्लिक हुआ है, इसलिए हमें यहाँ पे आईडी देना ज़रूरी थी। यानी हम ये हमें बताएगा अगर हमने सरगोधा पे क्लिक किया है तो आइटम्स में सरगोधा की आईडी आ रही होगी, अगर हमने लाहौर पे क्लिक किया तो लाहौर की आईडी आ रही होगी। तो ये हमें वो भी बताता है कि आपने किस आइटम के ऊपर क्लिक किया है, उसी आइटम के रिलेटेड ही यहाँ पे काम होगा। यानी यहाँ पे हमने क्या करवाया है, टोस्ट प्रिंट करवाया है, इसको कॉन्टेक्स्ट पास किया है और आइटम डॉट गेट टाइटल, यानी उसी आइटम का टाइटल डिस्प्ले करवा दो। अब हम सरगोधा पे क्लिक करेंगे तो टोस्ट के अंदर सरगोधा प्रिंट होगा। जिस आइटम के ऊपर क्लिक करेंगे वही आइटम जो है वो हमें टोस्ट में प्रिंट होता हुआ नजर आएगा। यानी ये सिर्फ पॉपअप मेन्यू की क्लास है। इतनी दो लाइंस जो हैं, ये एक लाइन क्या कर रही है, ये इस रिसोर्स फाइल को, इस रिसोर्स फाइल को इस बटन के क्लिक इवेंट पे डिस्प्ले करवा रही है। और ये जो कोड है ये क्या है, ये तो लिसनर का कोड है। फिर हम लिखेंगे पॉप डॉट शो, ठीक है। तो ये जो पॉपअप हमारा है ये यहाँ पे शो होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। ये उसके साथ अटैच हो गया और अटैच होके यहाँ पे डिस्प्ले में आना शुरू हो जाएगा। एक दफ़ा इसको चेक भी कर लेते हैं रन करके कि क्या वाकई ही बटन क्लिक पे हमारे जो हैं वो Dropdown मेन्यूज डिस्प्ले होते हैं या नहीं।
मैम ये डिस्प्ले के बटन पर जब आप क्लिक करेंगे ये सारा काम परफॉर्म होगा या
हाँ जी, इसलिए कि डिस्प्ले, क्योंकि ये देखो बटन है ना, बटन के ऊपर ऑन क्लिक लगाया है, इसके ऊपर डिस्प्ले का फंक्शन कॉल किया हुआ है, बटन के क्लिक के ऊपर डिस्प्ले का फंक्शन कॉल किया है और उस डिस्प्ले के फंक्शन पे सारा कोड किया हुआ है। तो जैसे ही बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये काम होगा।
यस मैम।
मैम जो मेन्यू में हमने बटन बनाए हैं उस पे काम ही होगा? जैसे सरगोधा का हम सरगोधा
हाँ, उस पे होगा ना, उस पे, उस पे उसका काम आप यहाँ लिख सकते हैं, ठीक है। अब ये देखें pop dot set on menu item click listener, यानी पॉपअप में जो मेन्यू आ रहे हैं उसके किसी भी आइटम के ऊपर जब आप क्लिक करेंगे तो ये वाला फंक्शन चलेगा, ये वाला, ये लिसनर लगा हुआ है ना, लिसनर, ठीक है।
बिल्कुल ठीक है।
क्योंकि वो जो बट, मेन्यू आइटम्स हैं ये हमें यहाँ तो बट एज अ बटन नजर नहीं ना आ रहे, तो इनके क्लिक इवेंट्स हम यहाँ नहीं लिख सकते, तो इनके लिए इनके ऊपर हमने क्या लगा लिया, लिसनर लगा लिया है कि जब इनके ऊपर क्लिक हो तो ये। फिर हम ये भी यहाँ पे कर सकते हैं क्योंकि ये आइटम हमारे पास आ रहा है ना, ये हमें बताएगा कि आप, आप किसके ऊपर क्लिक कर रहे हैं, ठीक है। अब फिर हम अगर आइटम में सरगोधा है तो सरगोधा की सूरत में ये काम होना चाहिए अंदर if statement. अभी सिर्फ इतना कह रहे हैं जिस आइटम पे क्लिक होगा उसी आइटम का टाइटल जो है वो टोस्ट में प्रिंट होगा। अगर आप सरगोधा पे क्लिक करेंगे तो सरगोधा ही एज अ टोस्ट प्रिंट हो जाएगा।
अटैच हो गई है डिवाइस में, रन कर।
Okay ma'am.
इसी से मिलते जुलते होते हैं स्पिनर। तो इसका मैंने कोड यहाँ से समझाया है। अब जब हम नेक्स्ट अभी स्पिनर पढ़ेंगे तो उसका कोड फिर मैं इस तरह से नहीं, उसका कोड स्लाइड्स में लिखा हुआ वो मैं वहीं से फिर एक्सप्लेन कर दूंगी। इसको एक एक को मैं चला के दिखा देती हूँ। मेरा सिस्टम भी ऑलमोस्ट वन मंथ ही हो गया कि शट डाउन ही नहीं किया मैंने, काम ही चल रहा होता है हर टाइम। ये देखिए, ये वो डिस्प्ले का बटन आपका ये नज़र आ रहा है, क्योंकि मेन एक्टिविटी तो यही है ना, यही स्टार्ट पे पहले नज़र आ रही है हमें। जैसे ही हम डिस्प्ले करेंगे तो ये हमारे पास वो, और जैसे ही इसके ऊपर अब मैं लाहौर के ऊपर क्लिक कर रही हूँ तो ये लाहौर नज़र आ, ठीक है। अगर इस्लामाबाद के ऊपर क्लिक करूँगी वो, अगर मुल्तान, ठीक है, तो ये एज अ पॉपअप नज़र आ, ठीक है।